नमस्कार बच्चों, श्री मंगला शिक्षण समिति Mangala Vidya Mandira की हिंदी शिक्षकी श्रीमती अश्विनी। बच्चों, इस चित्र को देखकर आपको क्या लगता है? हाँ बच्चों, बिल्कुल सही, एक छोटा बच्चा सैनिक बनकर खड़ा हुआ है। तो बच्चों, आज का कविता भी वही है, मैं भी नाम कमाता। इस कविता का कवि है दिवेक रमेश जी। कवि परिचय इस प्रकार से हैं। नाम डॉक्टर दिवेक रमेश, रचना कंड कंड अग्नि है। प्रस्तुत कविता आपके 101 बाल कविताएं संग्रह से ली गई है। कवि परिचय समझ में आ गया ना बच्चों? इस कविता का शब्दार्थ मैंने दिया है, ध्यान दीजिए। इससे पूर्व आप लोग पुस्तक निकालिए। पुस्तक निकाल दिया ना बच्चों? तो पेज नंबर तेईस निकालिए। निकाल दिया ना? अभी हम कविता शुरू करने से पहले कवि का आशय देखेंगे। कवि का आशय इस प्रकार से है। फौज में भर्ती होकर देश की सेवा करने तथा राष्ट्रपति से पुरस्कार पाने के बच्चों के सपनों को कवि ने शब्द रूप दिया है। यह कविता सचमुच बच्चों के लिए प्रेरणादायक है। समझ में आ गया ना? तो चार पंक्तियों का कविता है बच्चों। मैं कविता का अर्थ समझाती हुई जाती हूँ, ध्यानपूर्वक देखिए। रोज रोज सीमा की खबरें सुन सुनकर मन नन्ना मेरा मुस मुस्कर रह जाता। रोज रोज अर्थात प्रतिदिन सीमा के खबर सुनकर मैं बहुत दुखी हो जाता हूँ, क्योंकि मैं बहुत छोटा हूँ। अगर बड़ा होता तो बंदूक लेकर शत्रुओं को मार डालता। अगर न होता छोटा बच्चा तो लेकर बंदूक हाथ में मैं भी नाम कमाता, अर्थात शत्रु को पूरी तरीके से नाश कर देता।
झटपट होकर बड़ा फौज में एक यही बस मन में आता, मैं भर्ती हो जाता। एक छोटा सा बच्चा अपने मन में देश के प्रति गौरव और अभिमान रखकर कह रहा है कि मैं आगे चलकर यानी कि बड़ा होकर फौज में भर्ती होकर शत्रुओं को मार डालूंगा और मैं भी नाम कमाऊंगा, देश का नाम भी रोशन कर दूंगा करके बच्चा अपने मन में सोच रहा है। बच्चों, माँ कितनी खुश होती जब मैं एक बड़ा सा पुरस्कार भी राष्ट्रपति से पाता। देखो वो नन्हा सा बच्चे के मन में कितना सुंदर भाव उत्पन्न हो रहे हैं। मैं नाम कमाकर राष्ट्रपति से पुरस्कार प्राप्त करता। यहाँ इसका अर्थ है बच्चों। कविता मैं पढ़ती हूँ, ध्यानपूर्वक सुनिए। रोज रोज सीमा की खबरें सुन सुनकर मन नन्ना मेरा मुस मुस कर रह जाता। अगर न होता छोटा बच्चा तो लेकर बंदूक हाथ में मैं भी नाम कमाता। झटपट होकर बड़ा फौज में एक यही बस मन में आता, मैं भर्ती हो जाता। माँ कितनी खुश होती जब मैं एक बड़ा पुरस्कार भी राष्ट्रपति से पाता। कविता समझ में आ गया ना बच्चों? इस कविता में आए हुए दो तीन वाक्यों में उत्तर लिखिए। उत्तर भी दी हूँ बच्चों, ध्यान दीजिए। पहला प्रश्न है, बालक का मन क्यों महसूस रह जाता है? बालक रोज सीमा की खबरें सुनता था। वह भी फौज में भर्ती होकर बंदूक हाथ में देश के लिए सीमा में भर्ती होकर शत्रुओं से लड़ना चाहता है। राष्ट्रपति से पुरस्कार पाना चाहता है, किंतु वह अभी नन्हा सा बच्चा है। छोटा बच्चा होने के कारण उपकर्त कोई कार्य न कर पाता, इसलिए वह महसूस कर रह जाता है। दूसरा प्रश्न, अगर बालक छोटा नहीं होता तो क्या करता था? उत्तर है, अगर बालक छोटा नहीं होता तो हाथ में बंदूक लेकर देश की सीमा पर खड़ा हो जाता, शत्रु से देश की रक्षा कर नाम कमाता। तीसरा प्रश्न, बालक झटपट बड़ा होकर क्या करना चाहता है? बालक झटपट बड़ा होकर बड़ा फौज में भर्ती होना चाहता है।
देश की सीमा पर खड़े होकर शत्रुओं से देश की रक्षा करना नाम कमाना चाहता है। राष्ट्रपति जी से पुरस्कार प्राप्त करता, इससे माँ को भी खुश देख पाता। इस तरह ही इस कविता में आए हुए व्याकरण विभाग दी हूँ बच्चों, ध्यान दीजिए। इन शब्दों के लिए अन्य वचन रूप लिखिए। खबर खबरें, लड़का लड़के, हाथ हाथे, पुरस्कार पुरस्कारें। विलोम शब्द बड़ा छोटा, एक अनेक, सुख दुख, पाना खोना। द्विरुक्ति शब्द है बच्चों, रोज रोज, धीरे धीरे, जल्दी जल्दी, पल पल, सुन सुनकर, मुस मुस्कर। इस तरह है बच्चों। इस तरह ही समानार्थक शब्द दिया है, लड़का बच्चा, खुश संतोष, पुरस्कार इनाम, फौज सेना, रोज प्रतिदिन, खबर समाचार। कितना सरल है ना बच्चों। इस तरह ही जोड़कर लिखिए दिया है, इसका उत्तर भी मैंने दिया है, ध्यान दीजिए। रोज रोज सीमा की खबर, अगर न होता छोटा बच्चा, झटपट होकर बड़ा फौज में, माँ कितनी खुश होती जब मैं। समझ में आ गया ना? तो आप लोगों के लिए भी गृह कार्य दी हूँ, एक वाक्य में उत्तर लिखिए। याद रहे बच्चों, एक वाक्य, दो तीन वाक्य और व्याकरण विभाग, इन सबको क्लास वर्क में लिखना है। हिंदी क्लास वर्क लिखते समय अक्षरों पर ध्यान दीजिए। तो समझ में आ गया ना बच्चों? तो आशा करती हूँ आज का विषय मैं भी नाम कमाता, इस कविता आप लोगों को समझ में आ गया है करके। धन्यवाद।